मगर नौकरी लेने वाला के खोपड़ी नहीं है।
कैसे नौकरी
दिन भर लौंडिया नचाएगा गाड़ी पर लेके, नौकरी चाहिए। जाके देखिए बोरिंग लोग चौराहा पे तो दिन भर में छिहत्तर गो लौंडा छिहत्तर लड़की लेकर आ रहा है, सिगरेट पी रहा है। खान सर का छोड़ दीजिए, खान सर का छोड़ दीजिए, यहाँ कोचिंग खान सर का बात नहीं आया है, यहाँ आपका आया है कि हमको नौकरी नहीं मिल रहा है। आपको नौकरी कहाँ से मिलेगा?
वैकेंसी रद्द कीजिएगा तो कहाँ से लड़कों को नौकरी मिलेगा?
एकदम रद्द करेगा, आप उस योग्य नहीं है।
राहुल गांधी,
राहुल तो गांधी गुंडा है, गुंडा है।
गुंडा है,
खरीदा कौन?
दूसरा काम
अरे देश को कौन खरीदा पहले बताइए अडानी अडानी।
अडानी खरीदा, अंबानी खरीदा, और कौन
चुनाव नजदीक आएगा तो कश्मीर से कन्याकुमारी जाएंगे, और चुनाव जब गायब हो जाएगा तो पाँच साल फिर इटली में जा करके उधर मलेशियन का रसा, मसाज लेंगे, रशियन का मसाज लेंगे, ऐसे करेंगे।
हिंदू मुस्लिम एक साथ नहीं रह सकते हैं, हिंदू मुस्लिम भाई भाई हो नहीं सकते हैं।
लोकसभा के चुनाव में बस कुछ ही दिन का समय बचा है। जैसे जैसे तारीखें नज़दीक आ रही है वैसे वैसे पार्टियों का जो चुनाव प्रसार है वो बढ़ते जा रहा है। अभी पटना जंक्शन पे है, कुछ लोग हमारे साथ है, बातें करेंगे। अब की बार किसकी सरकार?
बस मोदी सरकार।
मोदी सरकार तो मोदी सरकार कुछ काम किया है कि बस ऐसे ही हवा में?
बस। नहीं सर, देखिए मोदी सरकार का काम सब दिख रहा है।
क्या दिख रहा है बताइए कुछ?
देखिए पहले हम लोग थे कोई भी बैंक में जाते थे तो एकदम लाइन लगा देते थे, पैसा टाइम पर नहीं निकलता था।
हाँ।
आज मोदी जी के आने के बाद से कहीं पर भी आप रहिए, पैसा आपके पाँच मिनट में आपके पास रहेगा।
अच्छा।
तो इस हमारे लिए तो और बढ़िया बात है। आज ऑनलाइन हर एक लड़का पढ़ाई सब कर रहा है, पहले ये सब नहीं था। आज स्कूल में भी कोई ज़्यादा गड़बड़ हो जाता है तो अपना ऑनलाइन पढ़ाई करके सुधार।
पंद्रह लाख आपको मिला कि नहीं?
अरे पंद्रह लाख छोड़िए ना भैया, हम लोग तो कमा के अपना जी सकते हैं ना। वो पंद्रह लाख कौन नेता देगा?
करोड़ रोजगार में आपको मिला कि नहीं?
नहीं, रोजगार हम लोग कहाँ से मिलेगा? हम लोग को जो पहले ही जो नेता है पच्चीस साल से हम लोग को पीछे रखा है, तो, तो दस साल में वो का कितना रोजगार दे देंगे मोदी जी? अब इसके बाद जीतेंगे तब सोचेंगे ना, इसके बाद अगर जीत गए
दस साल अभी मतलब सब सुधारने में लगे थे
और क्या, दस साल के बाद अगर वो जीत गए ना अभी, उसके बाद देखिएगा रोजगार है, उसके बाद देखिएगा काम। ये जो
विपक्ष कह रहा है अब जीत जाएंगे तो चुनाव नहीं होगा देश में।
क्यों नहीं होगा? वो तो मतलब जो जनता का हक है ना चुनाव, वो तो कभी भी होगा।
कानून बदल जाएगा, संविधान बदल जाएगा।
नहीं ना, देखिए ना संविधान बदलेगा ना कानून बनेगा, क्योंकि वो जैसा है वैसा ही रहेगा।
क्या भैया किसकी सरकार इस बार?
देखिए जो बोल रहे हैं वो सही बोल रहे हैं।
बीजेपी?
हाँ, बीजेपी बोल रहा है वो। बीजेपी के ठीक बोल रहे वो, बीजेपी सरकार।
और कोई नेता ना दिख रहा है आपको?
और नेता में दम नहीं है भैया।
कहाँ कोनो दिख रहा है नेता जैसा? चलिए हम नाम ले हाँ हमारे हिंदुस्तान को आगे बढ़ाएगा।
तेजस्वी यादव हैं, राहुल गांधी तो क्या है, गुजरात से आकर के प्रधानमंत्री बन सकते तो बिहार के जाकर के प्रधानमंत्री।
है, बिहार में ना है। बच्चा अभी है तेजस्वी यादव, प्रधानमंत्री लायक अभी ना है। राहुल जी हैं।
राहुल जी हैं,
तेजस्वी जी अभी ना है, बच्चा है।
अच्छा, थोड़ा सा इधर आइए, आप भी कहाँ चाबी बना रहे उधर? भैया आपकी बार किसकी सरकार?
आरजेडी की सरकार।
आरजेडी। भैया कह रहे हैं मोदी की सरकार।
नहीं, आरजेडी की सरकार।
क्या है भैया?
देखिए आरजेडी सरकार क्या है, वो ग्यारह आदमी का टीम है।
हाँ, कौन कौन है उस टीम में पता है?
सबसे हाँ, लालू यादव है, उनका बीबी है, उनका बाल बच्चा है, बस उसमें।
बताइए दो चार आदमी। हाँ, हाँ, मतलब परिवार के ही लोग हैं, नौ को बाल बच्चा, दो आदमी वो।
हाँ, ग्यारह आदमी का टीम है। सबसे पहले वो यादव सबका सपोर्ट करते नहीं है, वो खाली है दिखावा एक होता है जहाँ यादव के लिए हम ये करेंगे वो करेंगे, नहीं।
देखिए भैया,
आज पप्पू यादव जी कांग्रेस का टिकट से लड़ रहे थे, आप देखिए आरजेडी फिर अपना आदमी उतार दिया, तो पप्पू यादव से भी तो प्रेम नहीं है। पप्पू यादव जितना अच्छा कोनो यादव है बिहार में, पहले ये बताइए ना।
क्या भैया
बाढ़ में
एक चीज देखिए कि पप्पू यादव बिना किसी इनकम के इतना अच्छा काम करते हैं,
चालीस बस दिए थे लॉकडाउन के टाइम में, हम हम लोग अंधे हैं यादव और चालीस बस दिए थे।
बिना नेता मंत्री होते हुए
सबसे पहले बाढ़ में इतना पानी हेल हेल के चिवड़ा कहाँ क्या क्या चीज़ बांट रहे थे, सब आदमी कोरोना में घर में सोए थे, तेजस्वी भी सोए थे, लालू यादव भी सोए थे, मगर वैसा शख्स आदमी के साथ ये सब।
धोखा कर दिया।
और हम क्या बतियाएं, आप ही बताइए।
क्या भैया बताइए, लालू यादव का है?
क्या है?
हाँ
अभी देख रहे हैं कि जो बीजेपी सत्रह साल में जो काम नहीं कर पाई वो सत्रह महीने तेजस्वी यादव ने कर दिए।
हाँ, वो नीतीश कुमार ने कर दिया। नीतीश कुमार को अपने को कह रहे हैं आप लोग, तेजस्वी को कह रहे हैं।
तेजस्वी किए कि नीतीश कहाँ किए?
अच्छा, सरकार किसकी थी बताइए आप?
सर गठबंधन के थे।
गठबंधन में सबसे बड़ा जो चेहरा था वो कौन था? मुख्यमंत्री कौन था?
नीतीश कुमार थे।
नीतीश कुमार थे ना, तो नियुक्ति पत्र नीतीश कुमार ही बांटे थे।
हाँ, नीतीश कुमार थे। तो नीतीश कुमार आइंदे पहले क्यों नहीं किए थे?
कौन बांटा था बताइए?
तेजस्वी यादव ने बांटा था।
ये गलत है। हम लोग वहां पे मौजूद थे, नीतीश कुमार उसका शुरुआत किए थे, उसके बाद से वो चले गए।
नहीं, सत्रह साल बनाम सत्रह महीना में जो काम हुआ है वह बहुत सराहनीय काम है।
वो कह सकते हैं,
तेजस्वी जी का बहुत बड़ा बधाई है और जनता इस बार तेजस्वी जी की, की खुल कर
हाथों को मजबूत करेगी।
लेकिन प्रधानमंत्री का चुनाव रहा है तो तेजस्वी यादव क्या उस लायक है कि प्रधानमंत्री बन सके?
मदद करेगा। यहाँ रोका जाएगा, मोदी जी को यहाँ रोक लिया जाएगा, बिहार में नहीं
बिहार में चालीस सीट में नहीं आएगा, चालीस
नहीं आएगा
आएगा ना।
तो उनतालीस को तो अभी भी है।
तो है ठीक है, लेकिन अगले अगले चुनाव में नहीं आएगा।
आप पूछिए कि बिहार की सरकार की केंद्र की सरकार, पब्लिक को भरवा तो आप लोग अपने देते हैं।
हाँ ना ना, केंद्र की सरकार की बात हो रही है सर, लोकसभा के चुनाव की बात हो रही है।
आप बोले केंद्र में किसकी सरकार, तो आप सीधे बोलते हैं मोदी को, कहाँ और के राम को लोग को मिला देते हैं।
बताइए भैया। मोदी जी कह रहे हैं कि दस साल बेमिसाल।
आप बोलिए कि बिहार में किसकी सरकार
नहीं,
हाँ
तो केंद्र में किसकी?
सरकार अब के मोदी जी का नहीं बनने जा रहा है, चेंज हो जाएगा,
आ रहा है, टीम आ रहा है।
आप पूछिए पहले उस ढंग से
इस बार बदल जाएगा। आइए थोड़ा सा भैया नीचे आइए, थोड़ा सा नीचे, थोड़ा ऊपर हो जाए।
बदल जाएगा।
बोलबे कर रहे पब्लिक को।
नहीं, लोकसभा चुनाव का मतलब क्या होता है? यही ना जो प्रधानमंत्री चुनेगा, लोकसभा के चुनाव का मतलब
अभी आप कहाँ मोदी को और कहाँ तेजस्वी को बीच में ला दे रहे हैं।
क्या है? मोदी जी गुजरात से आकर के भारत के प्रधानमंत्री बन सकते तो बिहार का लड़का भारत का प्रधानमंत्री नहीं बन सकता, ये बताइए।
तेजस्वी तो बिहार
चाहे लोकसभा का चुनाव हो चाहे कोई भी चुनाव, हमको ये बताइए।
आदमी, हर आदमी को ख्वाहिश होता है कि हमारे स्टेट का आदमी प्रधानमंत्री हो।
नहीं नहीं भैया कह रहे बिहार से नहीं बन सकता। आइए भैया थोड़ा सा बात किया जाए। नहीं हम ये हाँ तो बिहार से भी बन सकता है।
जब इटली से आके बन सकता है, भारत पे राज कर सकता है, क्यों बन सकता है, क्यों नहीं बन सकता? आप ये वर्ड क्यों बोल रहे हैं जो गुजरात से आकर के प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री कहीं का भी बन सकता
गुजरात में 26 लोकसभा सीट है, बिहार में 40 है।
है। हाँ।
गुजरात वाले बन सकते तो बिहार वाले काहे नहीं बन सकते? तो बिहार में कोई ऐसा नेता है?
बनेंगे वैसा तो वैसा कोई नहीं है।
ये किसकी कमी है?
आपकी सरकार की कमी है, बिहार की गवर्नमेंट की कमी है, तो साबित करेंगे ना।
क्या पढ़े लिखे लोग अपने राज्य में नहीं रहते हैं? वो नेता क्यों नहीं बन पाते हैं?
तो साबित क्यों नहीं करते हैं अपने आप को?
अपने यहाँ तो जनगणना जो हो रहा है, जातीय जनगणना में बिजी है लोग।
तो मूर्ख कौन है? जनता, जो मूर्ख को ही सपोर्ट कर रहे हैं।
अच्छा, जातीय जनगणना, जातीय जनगणना सही हुआ कि गलत हुआ? गलत हुआ। देखिए चचा, थोड़ा सा आप कुछ बताइए, क्या लगता है इस बार सरकार मोदी की आएगी कि किसी और की?
नहीं तो मोदी फिक्स है।
मोदी फिक्स है? ये कैसे फिक्स है?
जी हाँ।
ईवीएम में कुछ घोटाला ना ना है?
नहीं नहीं, वैसा कुछ नहीं है, वैसा ना हुआ है ना होगा।
गमछी तो आरजेडी वाला लिए हैं
ना वो गमछी हो तो कलर कोई अथी का पहचान नहीं है।
मोदी इतना खुश है, कुछ काम हम किए हैं?
बहुत काम किए हैं, आप लोग खुद देख रहे हैं कि काम किए हैं। सभी को जो है कोरोना काल में जो है सबको जिंदा रखे, अनाज दिए, सबको आवास दे दे दिए पूरे अथी में भारत में, और क्या चाहिए।
तो पाँच किलो अनाज से आपके घर का चाहे हमारे घर का पेट भरता है चाचा?
पाँच किलो कैसे दिए? कोरोना काल में दस किलो दिए और उसमें भी फ्री दिए।
हाँ, अच्छा, दस किलो में पेट भरता है, सही बताइए
भाई एकदम एक परिवार का एकदम भरेगा। आप क्या, आप कुछ नहीं कीजिएगा, सिर्फ उसी पर आश्रित रहिएगा, आपको भी करना है ना।
कोरोना काल में सब तो बंद था, कहाँ से आप कीजिएगा, क्या कीजिएगा?
हाँ।
कोरोना काल में तो सब कुछ
अच्छा,
कोरोना
बंद था।
रोजगार की बात किए थे मोदी जी, हर साल दो करोड़,
रोजगार भी मिल रहा है, हर हर विभाग में देखिए कि रोजगार खुला है, हर जगह वैकेंसी हो
क्या चीज़ का
तो काहे मोदी जी
रहा है।
वैकेंसी हुआ?
को ट्रोल किया जा रहा है? कहाँ मिल रहा है रोजगार भैया?
कहाँ चीज़ का वैकेंसी हो रहा है भैया?
क्या क्या रेलवे में वैकेंसी हुआ है, स्वास्थ्य।
अरे वैकेंसी बहुत दिया है, नौकरी लेने वाला का बुद्धि नहीं है, क्लियर बात।
कहाँ वैकेंसी? वो गलत।
क्या कह रहे भैया, थोड़ा सा इधर आइए।
वैकेंसी मोदी सरकार बहुत दिया, मगर नौकरी लेने वाला के खोपड़ी नहीं है।
कैसे नौकरी दिया हाँ हाँ।
दिन भर लौंडिया नचाएगा गाड़ी पर लेके, नौकरी चाहिए। जाके देखिए बोरिंग रोड चौराहा पे दिन भर में छिहत्तर गो लौंडा छिहत्तर लड़की लेके आ रहा है, सिगरेट पी रहा है।
भैया खान सर, खान सर वाले कोचिंगों में कौन पढ़ रहा है?
खान सर का छोड़ दीजिए, खान सर का छोड़ दीजिए, यहाँ कोचिंग खान सर का बात नहीं आया है, यहाँ आपका आया है कि हमको नौकरी नहीं मिल रहा है।
कौन पढ़ रहा है? लड़के ही तो पढ़ रहे हैं। नहीं, पढ़ने की बात आप कर रहे हैं।
आपको नौकरी कहाँ से मिलेगा?
नौकरी वैकेंसी रद्द कीजिएगा तो कहाँ से लड़कों को नौकरी मिलेगा?
एकदम रद्द करेगा, आप उस योग्य नहीं है, आप जब दे रहा है तो आप उसको नहीं
काहे नौकरी काहे रद्द करेंगे? अरे नहीं, योग्य नहीं,
अच्छा, आपको भी लगता है
ले रहे हैं।
सरकार की नीति भी गलत है।
कि अपने देश में पढ़े लिखे युवा नहीं है?
हाँ, कहने
पढ़े लिखे बहुत युवा है,
पढ़े लिखे बहुत लोग बेरोजगार
का मतलब यही है। हाँ
हाँ, तो बेरोजगार अपना बुद्धि से है।
भी हैं सर, आप देखे भी हो।
देखिए,
हम भी वहीं पे बोरिंग रोड चौराहा पे बत्तीस हजार रुपया महीना कमाते हैं।
हाँ।
अनपढ़ आदमी बत्तीस हजार रुपया कमा रहा था, पढ़े लिखे को तो ज्यादा कमाना चाहिए, मगर ये लोग खोलेगा नहीं, ये लोग कूदेगा
सिर्फ एक पर्सनल लाइफ के लिए सोच रहे हैं और किसी और के बारे में नहीं
अच्छा, ए, ए, एक बात
नहीं। ये लोग
सोच रहे हैं।
बता, ए,
का बस सरकारी नौकरी चाहिए, सरकार का नौकरी दे दो कि घर में बैठे बैठे चुगलाखोरी करके ये लोग खाएंगे, सरकार का छुट्टी लेके पैसा लेके ये लोग खाएंगे, बस यही लोग का काम है।
अरे भैया ऐसे कैसे कह रहे हैं आप?
मेहनत करके कमाओ, सरकार को नो बदनाम, सरकार जो है बहुत बढ़िया है।
भले महंगाई कुछ भी कर दें, बाकी
महंगाई उच्च चरण से महंगाई भी किया है, तो देखिए आज पहले मजदूरी क्या मिल रहा था, तीन सौ रुपया, छः सौ रुपया मिल रहा है, पाँच सौ रुपया। क्या क्या किया है महंगाई?
छः सौ रुपया तो अभी मिल रहा है मजदूरी।
कुछ नहीं किया है। बस वाणी को
अभी तो छः सौ रुपया मजदूरी नहीं
अच्छा, ए, ए, ए,
प्रणाम, वाणी को प्रणाम, अब हम नहीं बोलेंगे बहुत।
हुआ है,
देखिए भैया बड़ी नाराज है।
छः सौ रुपया मजदूरी है या नहीं है?
देखिए सब लोग जो है कि आ, कुछ लोग बीजेपी से नाराज है तो कुछ लोग खुश भी हैं।
नहीं, नाराजगी वाली बात नहीं है भैया। इसमें बात यह है कि देखिए, बेरोजगार युवा जो रहेगा वो सही में उसको लगेगा, समझ में आएगा कि नहीं हाँ हम बेरोजगार हैं, क्यों हैं। सरकार की नीतियों के बारे में वो जानेगा ना कि नहीं हाँ कैसे क्या है कैसे नहीं है। अभी बताइए, वैकेंसी हुआ था यूपी पुलिस का वहाँ पे उत्तर प्रदेश में, काहे रद्द हो गया? आपकी सरकार है, आप तो बोलते हैं कि हमारे राज्य में कभी भी गलत चीज़ नहीं होती, पेपर लीक हो गया, उसके बाद बताइए इतना लोग पकड़े जा रहे हैं, कैसे पकड़े जा रहे हैं?
पेपर लीक नहीं हो जाए।
आपके जब आपके राज्य में धांधली नहीं हो रहा है तो कैसे धांधली हो गया?
बताइए, उतने लड़के फिर तो भाई वो भी छः महीना सात महीना फिर पीछे हो गए, कितने लोगों का तो वो हो जाएगा कि नहीं हाँ डेट बीत गया, उम्र बीत गया, खत्म हो गए।
बिल्कुल सही बात है, युवा जो है नाराज है। कहाँ से आते हैं आप, कहाँ घर है आपका?
हमारा तो घर बिहटा थाना में।
क्या मोदी जी सही है कि गलत है?
सही तो है चाचा, लेकिन एक बार बदली होना भी जरूरी है।
सबसे ज़्यादा तो ये बल्कि लालू जी के लड़के तेजस्वी जी काम किए हैं बिहार में।
तो किसको लाना चाहिए?
सत्तर दिन में इतना इतना वैकेंसी कभी कोई दिया है?
नया चेहरा एक बार दस बरिस उनको देखा लोग ना, सब नया भी देखेगा दस बरिस
हाँ, तो नया किसको दिया जाए बताइए?
तब ना पता चलेगा कि कुछ घटोल मार इधर हुआ कि कुछ घटोल मार उधर हुआ।
हाँ देखिए ये सही कह रहे हैं। देखिए नीतीश जी को नौ साल नौ बार चुन के समझ गए ये।
एक तो अभी तो एक तरफा चलता है कि लालू चोर है तो ममता बनर्जी चोर है तो वो एक दिल्ली वाला चोर है
और क्या,
तो जब तक सरकार नहीं बदलेगा पता नहीं लगेगा।
ना, तब तो वो फिर हाथा बाही चले लगेगा ना, दोनों हाथवा नहीं ऐसे बचता है, तो अभी एक एक हथवा ऐसे ऐसे हो रहा है खाली।
देखिए डिप्टी सीएम का पद मिला था तेजस्वी जी को, डिप्टी सीएम का जो पद मिला था तेजस्वी जी को सत्तर दिन में कितना वैकेंसी कराए हैं? एक लाख बीस हज़ार, अस्सी हज़ार सिर्फ वहाँ उत्तर उत्तर प्रदेश के लड़के शिक्षक बने हैं हमारे यहाँ से आके। हम यूपी से आते हैं।
आप यूपी के हैं?
जी हाँ, हम यूपी से आए हैं, यूपी से चंदौली डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं।
कहाँ से? यहाँ बिहार में क्या करते हैं आप?
नहीं आए हैं थोड़ा सा कुछ काम से आए थे, भाई से मिलने, यहीं पे भर्ती है सचिवालय में वो, हाँ उन्हीं से मिलने आए थे।
कुछ काम से? अच्छा, जॉब में है वो। तो यूपी में नौकरी नहीं मिल रहा, बिहार में नौकरी मिल रहा है।
देखिए सब कुछ वहाँ पे सरकार की नीतियों के देखिए उनसे मिला हुआ था ना, ये अभी तेजस्वी जी मिले हुए थे ना, नीतीश जी से मिले हुए थे सब भाई, डिप्टी सीएम थे वो, सीएम थे, तो अभी तो भाई उनको वो अपने जाके मिल गए भाजपा से, भाजपा से मिल गए तो भैया अब उनका मतलब अलग ब्यौरा हो गया और इनका अलग ब्यौरा हो गया।
हाँ हाँ।
<clears throat> और सत्तर दिन में देखिए कितना विकास किए हैं, ढाई लाख लोगों को वैकेंसी में डालना इतना आसान थोड़ी ना, इतना जल्दी से कैसे डाल दिए? इतना पहले काहे नहीं वैकेंसी आया एक लाख बीस हज़ार, तो कैसे वैकेंसी आ गया और कैसे करवा दिए?
तो मोदी जी कह रहा अब की बार चार सौ पार।
नहीं वो चार सौ पार उनका सिर्फ बोल रहे हैं ना, ईवीएम आज हट जाए भैया, बैलेट पेपर से चुनाव कराइए, समझ में आ जाएगा कि नहीं कौन चार सौ पार है कौन चार सौ पार नहीं है।
तो इतना बड़ा आबादी ईवीएम से, सॉरी बैलेट पेपर से पॉसिबल है?
नहीं देखिए पॉसिबल काहे नहीं है, पहले पॉसिबल नहीं होता था क्या? पहले बैलेट पेपर से नहीं होता था?
तो पहले आबादी भी तो इतनी नहीं थी जी।
अरे ठीक है, मान लेते हैं कि भाई दस बीस करोड़ जो लोग बढ़ गए हैं, पर उसके बाद भी अगर चाहिएगा तो पॉसिबल काहे नहीं है, दो चार दिन बढ़ जाएगा, धीरे धीरे चुनाव कराइए।
और तो सरकार चाह रही है कि वन नेशन वन इलेक्शन हो, दोनों चुनाव एक बार हो।
नहीं नहीं ये गलत बात है ना, ये चीज़ कैसे संभव है कि नहीं वन नेशन वन इलेक्शन, ये
उनतीस का जो चुनाव होगा लोकसभा का, ये मुद्दा चल रहा है कि उस बार एक ही चुनाव होगा।
नहीं, ये चीज़ संभव नहीं है।
ये बस पहली बार चुनाव हो रहा है, उसके बाद से जो चुनाव एक बार होगा।
अरे ये चीज़ कहाँ, अब हर चीज़ अपने हिसाब से भाई चलाना है तो चला सकते हैं, वो लोग जो भी कर रहे हैं तो अपने हिसाब से कर रहे हैं। अब किसी का कोई सुन रहा है, वहाँ पे किसान जाके मर रहा है दिल्ली में, देख ही रहे सारी पूरी पूरी मीडिया देख रही है अच्छे से कि पूरा किसान का क्या हालत है, और पूरा देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के जितने भी आ, वो वकील हैं, काहे के लिए ईवीएम के खिलाफ हैं भैया?
चलो सही है क्या चाचा?
सुप्रीम कोर्ट कोर्ट के वकील क्या अनपढ़ गंवार हैं क्या? पढ़े लिखे हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजों के साथ बैठ बैठना उठना उन लोगों का है, काहे लिए वो लोग ईवीएम के खिलाफ हैं? उन लोगों को क्या जरूरत है उस चीज़ से पर्सनल लेने से? उन लोगों का खर्चा वर्चा नहीं चल रहा है क्या? सब कुछ चल रहा है।
किसी को कोई ऐसा नहीं है व्यक्ति जिसको समझदारी रहेगा, जो पढ़ा लिखा रहेगा वो समझेगा। दो चार हम खुद बीजेपी को वोट दे चुके हैं 2014 में। वोट देने के बाद क्या हुआ हम देख रहे हैं, अच्छे से देख रहे हैं।
आपकी बार बदल जाना, आपकी बार बदलना है कि नहीं?
नहीं नहीं, हम बदल चुके हैं। नहीं नहीं, बदल चुके हैं, बोल तो रहा हूँ जी हाँ, हम वहाँ से सिर्फ सपा को सपा को सपोर्ट करेंगे और किसी को सपोर्ट नहीं करेंगे।
बदल चुके हैं कोई बात। आपकी बार क्या लगता है, बीजेपी की कोई और?
बीजेपी।
बीजेपी। देखिए कुछ लोग कह रहे हैं बीजेपी नहीं, कुछ लोग कह रहे हैं बीजेपी।
हाँ, देखिए, केंद्र में नरेंद्र मोदी का सरकार अभी रहेगा, इसमें कहीं शंका नहीं करना।
कितना दिन रहेगा?
दो पंचवर्षीय और रहेगा, दस साल और रहेगा, इसमें कहीं शंका।
दस साल। तो दस साल अगर रहेगा तो फिर कह रहा है लोग कि कानून संविधान सब बदल जाएगा।
संविधान तो बदलिए रहे हैं, नया नया संविधान तो लाइए रहे हैं। आपका जो पुराना संविधान था वो भी तो संशोधन हुआ, पूरा संशोधन हुआ। तो पब्लिक के हित के लिए सब हो रहा है, पब्लिक के हित के लिए हो रहा है। और देश को चलाने के लिए मोदी के अलावे दूसरा कोई फिगर ही नहीं है जो कि उससे ये उम्मीद कीजिएगा कि वो हट जाएंगे। कोई फिगर ही नहीं है उनके सामने में,
क्या चीज है, कोई है कि नहीं नेता इस बार?
मोदी के अलावा कुछ नहीं है,
फिगरे नहीं है।
कोई नहीं है।
कोई नहीं है देश में।
क्या है राहुल गांधी
राहुल तो गांधी गुंडा है, गुंडा है।
गुंडा है।
राहुल गांधी कोई प्रधानमंत्री लायक है? सोनिया नहीं है, राहुल नहीं, ना कोई भी नहीं है मोदी के सिवाय। केवल प्रधानमंत्री देश का बनना है तो राहुल है मोदी बनेंगे।
तेजस्वी यादव,
तेजस्वी क्या है, तो ये मुख्यमंत्री लायक नहीं है।
तेजस्वी यादव,
हाँ जी, तेजस्वी यादव को कह रहे हैं, कोई नहीं प्रधानमंत्री लायक कोई नहीं है।
नीतीश कुमार। का है तो ये सब का हो रहा है? नीतीश कुमार कह रहे हैं कि हम रोजगार दे रहे हैं, तेजस्वी कह रहे हम रोजगार दे रहे हैं।
अरे रोजगार देने से नहीं होता है, मोदी जी एकदम देश को चलाते हैं। वर्ल्ड में तीसरा स्थान भारत को आया है, आप जानते भी होंगे।
हाँ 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 हाँ।
तो कोई
तो ये सब जानकारी चाचा आपको कहाँ से मिलता है? आप टीवी भी देखते हैं कि ना?
बहुत देखते हैं, लेकिन मोदी जैसा प्रधानमंत्री देश में कोई नहीं है।
देखते हैं। मोदी जी ऐसा क्या कर दिए?
हाँ, मोदी तो तीसरा स्थान में ला दिए भारत को, हमको क्या मिलेगा?
मोदी ऐसा क्या कर दिए तो उससे आपको क्या मिला ये बताइए।
लेकिन भारत देश है ना।
मोदी बोले थे पंद्रह लाख देने के लिए, मोदी जी बोले थे पंद्रह लाख मिलेगा, काला धन आएगा तो।
हाँ, अरे हमको धन और पैसा नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए हमको, देश को उन्नति बढ़ाना चाहिए।
हाँ, क्या चाहिए तब आपको? तो देश का उन्नति हो रहा है।
हो रहा है, मोदी के सरकार में हो रहा है।
बाकी लोग कह रहे हैं कि सब बेच दिए मोदी जी,
अरे मोदी कहाँ बेचते हैं, मोदी तो भारत को बचाए हैं।
ट्रेन व्रेन सब एल आई सी एल आई सी, पता ना आरोप क्या लगता है, बहुत कुछ आरोप।
अरे कुछ नहीं, कुछ नहीं, मोदी जी तीसरा स्थान पर भारत को लाए हैं।
हाँ
अरे मोदी कहाँ बेच देंगे?
हाँ,
मोदी मोदी ऐसा नेता प्रधानमंत्री लायक।
मोदी जी के पांच काम गिनाइए तो आप। मोदी जी क्या क्या किए, पांच काम गिनाइए आप।
पांच गो काम ऐसा बताइए जब मोदी जी कोनो काम किए हैं।
हाँ, मोदी जी तो भारत को देखिए बेच दिए।
बेच दिए पहला काम। दूसरा काम अग्निवीर को अग,
पाँच का कौन खरीदा
इन्हीं को
अग्निवीर दूसरा,
चलिए चलिए भैया, भैया युवा
बतियाइए।
वेट वेट वेट,
से युवा बात करें।
कौन खरीदा खरीदा कौन देश को?
चाचा थोड़ा सा,
दूसरा काम अग्नि, सुनिए ना, अडानी खरीदा, अंबानी खरीदा, और कौन खरीदा?
अरे देश को कौन खरीदा पहले बताइए ना। अडानी खरीदा। अडानी का एक भी कंपनी का नाम बताइए हमको, बताइए कंपनी का नाम, अडानी कंपनी का नाम बताइए एक भी।
कौन अडानी का कंपनी? कौन? क्या टाटा ये सब किसका? बिरला किसका?
ला क्या यार,
जियो किसका? जियो किसका?
टाटा कैसे अडानी का हो गया भैया?
जियो किसका?
क्या यार, यही सब आधा अधूरा
जियो किसका?
टाटा
जानकारी
अरे सुनिए ना, आधा अधूरा
अंबानी, टाटा
लेके फिर बोलेंगे, फिर
जियो किसका? जियो,
अंबानी का कैसे हो,
फिर बोले
आ जियो किसका?
टाटा कैसे हो गया?
जियो
यही, फिर बोलेंगे कि
जियो तो मुकेश अंबानी का, अनंत अंबानी का, आकाश अंबानी, अंबानी
तो अंबानी, अंबानी, अंबानी ने तो क्या बोल रहा है?
अंबानी और अडानी में अंतर है,
अडानी दोनों अलग है भैया।
अरे तो इसी लोग से तो बेच ही रहा
अंबानी अडानी में अंतर है।
टाटा अलग है, अडानी
है, अरे
अरे यार
अंबानी अलग है।
यही लोग से तो बेच ही रहा है।
ये लोग WhatsApp पे ज्ञान लेकर के और कहेंगे पांच काम गिनाइए, मोदी जी का पचास काम गिना देंगे और आप देखते रह जाइएगा।
WhatsApp इंस्टा वाला और का गिनाइए तो आप दो कम गिनाइए, गिनाइए तो राम मंदिर, राम मंदिर तो
हाँ ला यही
राम
क्या आओ
यही
मंदिर तो मोदी का कोई काम
हिंदू मुस्लिम
अच्छा ये देखिए, यही देखिए भैया, यही लोग जो है ना खाली मतलब जानकारी कम रहेगा और बोलेंगे राम, अब राम मंदिर का हम लोग जिक्र किए।
नहीं मानेंगे क्योंकि सुप्रीम,
और क्या कीजिएगा आप लोग?
सुप्रीम
और
अरे यार
कोर्ट ने फैसला दिया, लोगों ने चंदा दिया, मंदिर बन
कुछ करवे नहीं किया।
भैया राम मंदिर तो हमारी आस्था है, हम सनातनियों ने चंदा दे के बनाया, इसमें बीजेपी कहाँ से आ गया?
गया। कोर्ट ने फैसला दिया, लोगों ने चंदा दिया।
कोर्ट ने, हम लोग लड़ाई लड़े हैं, लड़ाई लड़े हैं, लड़ाई लड़ के लिए फ्री में मिल गया क्या?
राम मंदिर
हाँ,
फ्री में ना, ना मिला भैया, आप पत्रकार हैं, अभी न्यूज़ देखते होंगे, फिर फ्री में राम मंदिर मिल गया।
राम जी को किस
हम लोग लड़ाई लड़े हैं उसके लिए, उसके लिए कपिल सिब्बल जैसा वकील खड़ा कर दिया गया था, विपक्ष के लोग खड़ा कर रहे थे, तो हम लोग लड़ के राम मंदिर लिए, तो इसमें राम मंदिर का मुद्दा ही नहीं आना चाहिए चुनाव में।
विपक्ष में। लेकिन एक चीज है ना, बीजेपी ने वादा किया था नौकरी का दो करोड़ वादा किया था,
हाँ देखिए, हम एक चीज़ बता रहे हैं कि अगर रोजगार के मामले में आइएगा तो सरकारी नौकरी को लेकर के ये सरकार जो है थोड़ा सा इसको काम करना चाहिए था युवा के लिए, क्योंकि हम भी युवा हैं। लेकिन देखिए ज़रूरी नहीं है कि सरकारी नौकरी ही करके लोग कमा सके, प्राइवेट बिजनेस भी कर सकते हैं, अपने आप में टैलेंट लाइए, स्किल डेवलप कीजिए, बहुत कुछ कर सकते हैं। अभी हम सरकारी नौकरी नहीं कर रहे, फिर भी चालीस हज़ार का फ़ोन लिए, तीन हज़ार का जूता पहने हुए हैं, बैग में मेरे पास और भी बहुत कुछ सामान, लैपटॉप है, लेकिन क्या सरकारी नौकरी से ही सब कुछ पॉसिबल है? बाबूजी मेरा सरकारी नौकरी नहीं किया तो ऐसा ही हम पटना में रह रहे हैं, दस हज़ार के फ्लाइट में रेंट पे। बिजनेस किए ना हो तो सरकारी नौकरी सब कुछ नहीं होता है, बिजनेस भी होता है बड़ा। अभी अडानी का नाम ले लिए, अडानी सरकारी नौकरी करके इतना बड़ा बन गया। बिजनेस का थिंक लाइएगा तब ना। गू, गूगल को गूगल को बिहार का ही लड़का टैलेंट था तो तीस सेकंड के लिए वो उसको डिस्टर्ब कर दिया था, तो उसको कितना का पैकेज मिल गया। ये लोग पढ़ेगा नहीं, यही पंद्रह लाख पंद्रह लाख पंद्रह लाख बोलता है, तो पंद्रह लाख जो दिया गया था उन लोग को पैसा किसके कार्यकाल में दिया गया था? आप पैसा दे के भगा दिए और मोदी को कह रहे हैं कि लेके आइए, पैसा दीजिए आप, भगाइए आप, और मोदी को कहिए लेके आइए। तो कम से कम मोदी के अंदर इतना डर है ना उन लोगों के कि वो भारत में कदम नहीं रख पा रहा है जो पैसा लेके भागा है। मोदी बोले थे कि काला धन इतना जमा है कि अगर उसको लाया जाए तो सारे अकाउंट में पंद्रह पंद्रह लाख तक जा सकते।
तो वो लाएगा कौन, ये बताइए।
तो गवर्नमेंट लाने के लिए अपने स्तर से प्रयास कर रही है भैया।
अभी तक क्या कर रही थी ये गवर्नमेंट?
अब ऐसा ऐसा कांग्रेस नियम बना के गया है कि आप स्विस बैंक में जाके पैसा रखिए, आपका ब्लैक मनी नहीं रहेगा, वो भारत आएगा तब होगा। तो उसको चीज़ों को बदलना पड़ेगा ना। अभी विदेशी नीतियों पर काम कर रही है सरकार। अभी जी ट्वेंटी का सम्मेलन हुआ, इतना बड़ा सम्मेलन होस्ट किए हैं, अलग अलग लगा जगह से लोग आए हुए हैं, बहुत कुछ हो रहा है। अब देखिए हर चीज़ में आप पंद्रह लाख घसीटिएगा, दो करोड़ रोजगार घसीटिएगा तो ये मुद्दा नहीं है। रोजगार कोई सरकार नहीं दे पाएगा। कल को राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बना दे या विपक्ष के किसी नेता को, तो क्या वो गारंटी दे सकते हैं कि हमको सरकारी नौकरी मिलेगा? बताइए, कोई नहीं दे सकता। रोजगार तो अप, आ, आ, जितना वैकेंसी आता है, क्या वो वैकेंसी खाली रह जाता है कि किसके अंदर काबिलियत? अगर पाँच हज़ार वैकेंसी आएगा तो अगर आपके अंदर काबिलियत हमारे अंदर है तो वो नौकरी हम ले लेंगे। हर साल यूपीएससी का फॉर्म निकलता है, हर साल आईएएस आईपीएस बनता है, लोग बनता है ना जिसके अंदर टैलेंट रहता है। तो
लेकिन कोई नेता कोई नेता होता है जो ए, ए, एक सवाल का, कोई नेता होता है जो असमय जिसकी मृत्यु हो जाती है तो छह महीना के अंदर उस सीट को भर दिया जाता है उपचुनाव करवा करके, तो कोई सरकारी पद खाली रहता है तो छह महीना के अंदर काहे नहीं भरा जाता है?
यूपीएससी का पेपर लीक होता है। ये चीज़ तो आपको पहले ही बताए हम कि कोई भी गवर्नमेंट हो रोजगार को लेकर के फेलुअर रही है और इसमें मोदी गवर्नमेंट भी फेलुअर है। इस चीज़ को तो मैंने आपको बता दिया।
लेकिन तेजस्वी सरकार करे कि हम फेलियर नहीं रहे,
देखिए अब तेजस्वी और नीतीश में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर स्टेट की राजनीति में देखिए तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि हम सत्रह महीना में नौकरी दिए हैं, उधर नीतीश कुमार पूरा पटना में बैनर चिपकाए हुए हैं कि नीतीश मतलब रोजगार।
होर्डिंग लगवाए हैं,
तो ये लोग दोनों में आपस में लड़ रहे हैं, जो भी लड़े उससे कम से कम बिहार के लोगों को रोजगार तो मिला, लेकिन उस रोजगार से एक चीज़ नुकसान हुआ कि उसमें ऐसा कहा जा रहा है कि पैसा लेके भी सीट दिया गया, जिसमें से आप ही जैसा कोई पत्रकार वीडियो बनाया था जिसमें राष्ट्रपति का नाम पूछ रहा है तो नरेंद्र मोदी बता रहा है, शिक्षक लोग, बहुत सारा घोटाला भी उसमें हुआ था। शायद इसी वजह से नीतीश कुमार को लगा कि हमारी बदनामी हो रही है, पैसा लेकर के भर्ती किया जा रहा है, यूपी के लोग आकर के पैसा लेकर के सीट ले रहे हैं, शिक्षक बन जा रहे हैं, बहुत तरह का बात था, इसलिए नीतीश कुमार अपना पलटी उल्टी मारे होंगे। बाकी ये है कि बिहार में अगर डेवलपमेंट की बात करेंगे हम तो यहाँ पे किसी का भी सरकार लाइए, बहुमत से लाइए तभी विकास होगा, ये मेरा ओपिनियन है पर्सनल।
लेकिन केंद्र की सरकार को तो बिहार के बारे में सोचना पड़ेगा ना।
केंद्र देखिए, केंद्र की सरकार को सोचना पड़ेगा तो आप उसको बहुमत दीजिएगा तब ना, सही से सही से सरकार।
अभी भी बिहार बहुत पिछड़ा है, क्या है बहुमत नहीं है, चालीस में से उनतालीस सीट है बिहार से, अब क्या चाहिए?
तो आप देखिए उसके संसदीय क्षेत्र में जाइए, रोड बन रहा है अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से सड़कें बन रही है, ये आपको डेवलपमेंट नहीं दिख रहा है। एम्स का संख्या देखिए दो हज़ार चौदह से पहले कितना था, दो हज़ार उन्नीस में कितना होगा, ये आपको नहीं दिख रहा है। आ, उसके बाद आप इंजीनियरिंग कॉलेज देखिए, आईआईटी देखिए, संख्या मिलाइए ना भैया, आप डाटा पे बात कीजिए। 2000 आपके पास मोबाइल है, जो भी लोग विरोध करते हैं देखिए मोबाइल में सर्च कीजिए कि 2014 से पहले कितने एम्स थे, 2019 तक अब कितना एम्स हो गया, 2014 से पहले कितना आईआईटी कॉलेज थे, अब कितना हो गया, कितना एयरपोर्ट था, अब कितना हो गया, तब ना पता चलेगा, खाली विरोध करने से हो जाएगा।
अच्छा, अब तक का सबसे बड़ा एक फ्रॉड बताइए, इलेक्टोरल बॉन्ड
हाँ, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड देखिए, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड अगर बात करेंगे, अब देखिए आप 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 खुद स्कैम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब तक पूरा अब लोग विपक्ष का काम है कहना, अगर अगर विपक्ष अगर स्ट्रांग होती तो आज मोदी जी चार सौ पार नहीं कहते हैं।
बीजेपी का सबसे बड़ा स्कैम रहा है। लोग विपक्ष आरोप लगा रहा है।
चुनाव के छः महीना पहले राहुल गांधी, चुनाव के छः महीना पहले राहुल गांधी जा रहे हैं, भारत जोड़ो यात्रा, न्याय यात्रा यात्रा कर रहे हैं। राहुल गांधी अगर विपक्ष की भूमिका निभाना चाहते तो पाँच साल तक कहाँ सोए थे?
मोदी के कार्यकाल में क्या कोई भी गलती नहीं हुआ था? अगर गलती हुआ था तो आप उसको पाँच साल तक भारत जोड़ो यात्रा, नया यात्रा सब कुछ करते, सभा करते, सब कुछ करते। अब चुनाव आया तो वोट मांग लेके नया यात्रा, तो भारत जोड़ो यात्रा, पहले तोड़ो फिर जोड़ो, ऐसे होता है।
अच्छा, चुनाव के समय ही मोदी जी भी बिहार आते हैं, इसके पहले पाँच साल तक वो भी नहीं दिखाई देते हैं।
ला कैसे नहीं आया मोदी जी बिहार यार? मार मोदी जी कब प्रचार करने आए हमको बताइए आप।
अभी भागलपुर आए थे, अभी सासाराम आए थे, उसके पहले कभी आए हैं?
भागलपुर क्यों आए थे?
चुनाव के समय ही नेता लोग दिखाई देते हैं।
भागलपुर आए थे, भागल भागलपुर भागलपुर जब आए थे पत्रकार महोदय तो उस तक आचार संहिता लगा था देश में? हाँ या ना बताइए।
नहीं, आचार संहिता के पहले की बात है, लगभग एक महीना होने जा आचार।
नहीं ना लगा था, न, नहीं लगा था। हमको पता है भागलपुर और औरंगाबाद भी आए थे, तो भागलपुर में शिलान्यास करने आए थे।
हाँ,
उन्होंने शिलान्यास करके रेलवे और बहुत तो शिलान्यास यार अभी सरकार हटा नहीं तो उसको मन है हमको कि जनता के लिए हम कुछ करें, तो शिलान्यास करके अपना गए हैं कि हम भैया हम ये ये करना चाह रहे हैं।
तो ये चुनाव के समय सब दिखता है क्या? तो ये मोदी जी कर रहे तो शिलान्यास हुआ, और लोगों की बात जाकर राहुल गांधी सुन रहे तो गलत हो गया।
तो हम गलत नहीं कर रहे हैं, हम कह रहे हैं विपक्ष को स्ट्रांग रहना चाहिए। विपक्ष स्ट्रांग रहेगा तब देश में सरकारें काम करेगी। अब विपक्ष ही चुनाव के छः महीना पहले आके यात्रा करे, पाँच साल चार से
तो ईडी का छापा मरवाएंगे लोग कह रहा है, तो कहाँ से विपक्ष मजबूत होगा?
जून जू, जून के बाद अगर राहुल गांधी के अंदर क्षमता है तो बोलिए करेंगे भारत जोड़ो न्याय यात्रा? चुनाव तो इसी हार रहे हैं वो, करेंगे। हम पहले जाएंगे चलने के लिए साथ चलेंगे वो, हम युवा है ना, हम भी जाएंगे राहुल गांधी के साथ। विपक्ष के जितना मोदी का जो जो काला कारनामा है उसको लेकर के जनता के बीच में चलिए यात्रा कीजिए। नहीं करेंगे जून के बाद, उनको पता है चुनाव नज़दीक आएगा तो कश्मीर से कन्याकुमारी जाएंगे, और चुनाव जब गायब हो जाएगा तो पाँच साल फिर इटली में जा करके उधर मलेशियन का रसा मसाज लेंगे, रशियन का मसाज लेंगे, ऐसे करेंगे भैया।
देखिए, बात दरअसल मिला जुला करके ही है कि बीजेपी आएगी, यही ना,
इसमें कोई कोई शक ही नहीं है।
आना है, आना।
आप पूछिए कि बीजेपी आएगी तो 400 पार क्यों कह रही है, ये सवाल कीजिए।
संविधान बदल जाएगा।
400 पार इसलिए कह रही है कि मोदी जी ने कह दिया है कि तीसरे टर्म में ऐसा ऐतिहासिक फैसला लेंगे जो पूरा दुनिया याद रखेगी। और 400 पार इसलिए जरूरी है क्योंकि ऐसा ऐसा कानून लाएंगे जिसमें हमको वहाँ पे पास कराने के लिए बहुमत चाहिए।
अच्छा, अभी ऐतिहासिक फैसला कौन कौन सी जरूरत है, कुछ बता सकते हैं?
देखिए ऐतिहासिक फैसला अब वो देश के प्रधानमंत्री है, जनसंख्या नियंत्रण नहीं होना चाहिए।
जनसंख्या नियंत्रण,
आपको नहीं पता, हम लोग चाइना को पछाड़ दिए हैं।
सबसे बड़ा ऐतिहासिक फैसला हिंदू राष्ट्र, जो 350 जब आंकड़ा पार होगा तो उसके बाद हिंदू राष्ट्र हो जाएगा।
तो फिर बाकी लोग
देखिए इस इस पे हम इस पे नहीं कह सकते हैं क्योंकि ये इनका अपना ओपिनियन है।
350
हिंदू राष्ट्र क्या है नहीं है वो तो अब स, जो जो सत्ता में जिसको हम लोग 400 पार करके भेजेंगे उनको जो
हाँ, सबसे बड़ा फैसला यही बचल।
one nation one election.
One nation one election भी होना चाहिए क्योंकि उससे पैसा बचेगा, ये अच्छा चीज़ है, इसमें नो डाउट, इसमें मतलब हम इसमें नकार नहीं सकते। लेकिन जनसंख्या नियंत्रण पे भी कानून लाना चाहिए और यूसीसी को लेकर के उत्तराखंड में हो गया है लागू तो ये पूरे देश में भी होना चाहिए। और अभी हाल में ही सीए लेके आए हैं जिससे कहीं ना कहीं एकदम सही है।
अच्छा, सीए सही है कि गलत है? क्या है, मुसलमानों को इस देश में रहने का अधिकार नहीं है?
क्या अरे यार बहुसंख्यक को उसके देश में प्रताड़ित किया जाएगा तो कहाँ कहाँ दिया गया,
सब धर्मों को मौका दिया जा रहा है, मुसलमान को क्यों नहीं?
जवाब देते हैं।
कहाँ ना ना एक मिनट, कहाँ कहाँ दिया, ए भैया कहाँ कहाँ दिया गया?
मैं
अफगानिस्तान, पाकिस्तान और कहाँ दिया गया? बांग्लादेश।
बांग्लादेश
बांग्लादेश, ये तीनों जगह पे बहुसंख्यक कौन है? मुस्लिम है ना, तो बहुसंख्यक को बहुसंख्यक मारेगा।
मुस्लिम ही है।
अरे भाई पाकिस्तान में हिंदू का आप उठाइए कितना परसेंट था जब देश अलग हुआ था, अभी कितना परसेंट बच गया, तो प्रताड़ित कौन हुआ है? तो जो प्रताड़ित हुआ उसको अगर शरण मिल रहा था क्या दिक्कत है भाई? भारत सबके लिए है। अब अगर किसी को मारा जा रहा है तो अब जो वहाँ पे बहुसंख्यक है मुस्लिम, तो बहुसंख्यक को बहुसंख्यक नहीं मार सकता, ये आप भी जानते हैं। आप अपने आसपास में भी तमाम चीज़ों को देखिएगा, पता चल जाएगा। तो इसलिए इसको मुद्दा ही नहीं बनाना चाहिए। सीए लाया गया, बहुत अच्छा लाया गया, बहुत जल्द एनआरसी वगैरह भी लाए ताकि सब कुछ क्लियर हो जाए।
बहुत अच्छा लगा भैया से। कहा क्या करते हैं आप?
हम करते कुछ नहीं, हम भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, हम भी वीडियो वगैरह बनाते हैं।
अच्छा, सोशल मीडिया यूज़ करते
बात बात कर रहे थे, बात इससे देखिए जो भी फैक्ट में बात होगा, हमने मैंने कहा कि रोज़गार के मामले में मोदी सरकार विफल रही है, लेकिन स्किल डेवलप के को लेकर के इनकी एक कुछ मतलब योजनाएं चली है जिसमें युवाओं को जानकारी लेकर के लोन वगैरह लेकर बिजनेस करना चाहिए था। बाकी आप साइड से बिजनेस भी कीजिए और पढ़िए भी, टैलेंट आपके अंदर रहेगा तो आपके अंदर एक नौकरी वहाँ रखा रहेगा तो वो आपको नौकरी मिल जाएगा। और दो हज़ार उनतीस में तो अपना योगी जी आ रहे हैं, बस उसके बाद तो फिर सोचना ही नहीं है।
हैं, मतलब अभी मोदी जी फिर उसके बाद योगी जी।
हाँ, उनतीस में योगी जी का आना कंफर्म है। ये चार, हाँ, अभी ये चाय वाला मीठा मीठा चाय पिला रहा है, उसके बाद गोरखनाथ का काढ़ा अभी बन रहा है, और काढ़ा बहुत लोग को पचेगा भी नहीं क्योंकि वो काढ़ा पिला
चाय वाला जाएगा तो गाय वाला आएगा। तब तो देश क्या होगा चाचा, तब तो देश का क्या होगा, पूरा बाकी लोग विपक्ष लोग भाग जाएगा।
क्या होगा।
नहीं, जो ये बोले सीएए पर, तो हम आपको बता दे रहे हैं, ये ये बात उधर ही से लाया गया था।
हाँ हाँ
जब जिन्ना का जो पीए था अल्लाह इकराम इकबाल, जिसको वो लोग बोलता है बाद में इकबाल का, उन्होंने कहा था कि हिंदू मुस्लिम एक साथ नहीं रह सकते हैं, हिंदू मुस्लिम भाई भाई हो नहीं सकते हैं।
हाँ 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 हाँ,
ये ये ये, ये जिन्ना का ही पीए ने बताया, इसलिए हमको अलग देश बांट दिया जाए।
अरे जब सिया सुनी भाई भाई नहीं है कैसे भाई भाई रहेंगे?
तब तब जाके वो मैंने जिन्ना तैयार हुए मैंने बांटने के लिए, तब वो जाके देश बांटा। और और संविधान में, संविधान के जो निर्माता हैं वो खुद इस चीज़ को लिखे हैं कि अंतिम हिंदू पाकिस्तान से इंडिया चल आवे और अंतिम मुसलमान भारत से पाकिस्तान चल जाए, तब हम जाने कि बंटवारा सही हुआ।
पहले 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 बोलिए।
ये ये अंबेडकर जी का लिखा हुआ है, अंबेडकर जी की किताब पढ़िए, आपको मिल जाएगा ये चीज़ लिखा हुआ।
यानी अभी भी बंटवारा सही नहीं हुआ, यानी अभी भी बंटवारा सही नहीं हुआ है।
अरे भैया एक चीज़ हम बताते हैं, भाई भाई तो सब है, जब सिया सुन्नी भाई भाई नहीं तो हम कैसा भाई भाई?
नहीं हुआ है।
नहीं चाहिए ऐसा भाईचारा हमको। चारा बना के खाइएगा।
इसी इसी पर इकबाल जी बोले थे, इकबाल जी बोले थे कि सिया सुन्नी को मार रहा है, अथी सुन्नी अहमदिया को मार रहा है, इसीलिए ने कहा, उन्होंने एक शेर पढ़ा था, क्या क्या तमाशा हुआ इस्लाम के तकदीर के साथ, कत्ल शब्बीर हुए नारे तकबीर के साथ। हसन हुसैन के भी मारने वाला मुस्लिम था, कोई हिंदू नहीं गया था, कोई आरएसएस का वर्कर और बजरंग दल के सिपाही नहीं मारने गए थे, जो भी मारे थे वो सब मुस्लिम में मारे थे।
हम्म।
तो वो अपने को नहीं हुआ तो हिंदू को कैसे भाई भाई हो सकता है?
अच्छा, तो अभी अगर हिंदू राष्ट्र बनता है तो मुस्लिम लोग बाकी धर्म के लोग क्या होगा,
2026 में होगा बहुत बड़ा इतिहास,
हैं?
बाकी धर्म के लोग कहाँ जाए?
बाकी धर्म के लोग जैसे रह रहे रहे, अब पूरा अधिकार ना मांगे कि पूरे हम ही हम हैं, आपको आप, आप, आप किराएदार के रूप में यहाँ हैं।
उनका वोटर रद्द कर दिया जाएगा।
अच्छा, आप किराएदार हो जाएंगे।
हाँ, आप किराएदार के रूप में हैं और रहना पड़ेगा। जैसे पाकिस्तान में हिंदू लोग रह रहा है वैसे आपको भी यहाँ रहना पड़ेगा।
अच्छा, मतलब जैसे वहाँ पे मार के भगाए जा रहे वैसे आप लोग भी भगाएंगे।
भगाएंगे कहे लगे उन लोग अपने से आ जा रहा है, चाहे तो कन्वर्ट हो जा रहा है और नहीं तो बेचारा डायरेक्ट जो कमजोर है वो कन्वर्ट कर जा रहा है, मुस्लिम में कन्वर्ट कर जा रहा है। और जो और, और जो माने जो थोड़ा पूंजीपति है वो कोई दूसरे देश में जाके शरण ले ले रहा है।
चलिए, जो लोग हैं वो अपना अपना मत रख रहे थे, बाकी आप लोग क्या सोचते हैं अपनी प्रतिक्रिया वीडियो के कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।